नमो बुद्धाय, जय भीम साथियों। जैसे कि आज बहुजनों के महानायक मान्यवर काशीराम साहब जी का महापरिनिर्वाण दिवस है और आज के दिन जो है मान्यवर काशीराम साहब को मैं शत शत नमन करना चाहती हूँ, उनको भाव भी भीनी श्रद्धांजलि देना चाहती हूँ, क्योंकि बहुजन समाज के मान्यवर काशीराम ही ऐसे महापुरुष हैं जिन्होंने पूरे समाज को एक माला में पिरो कर रखा और बाबा साहब की विचारधारा को फैलाया। यदि मान्यवर काशीराम साहब नहीं होते तो शायद हम बाबा साहब के बारे में नहीं जान पाते, क्योंकि बाबा साहब की विचारधारा तो दबा दी गई थी और उनको उभारने का काम जो किया वो मान्यवर काशीराम साहब जी ने किया। तो बहुत बहुत भावभीनी श्रद्धांजलि मैं उनको देना चाहती हूँ। दूसरी बात कि बाबा साहब जो कि संसार के सबसे विद्वान महापुरुष हैं, उन्हीं की वजह से आज देखिए लोगों में जागृति आ रही है, लोग जागरूक हो रहे हैं, अपने हक और अधिकार के लिए वो लोग लड़ाई लड़ रहे हैं। ये अक्टूबर का महीना चल रहा है और इस अक्टूबर के महीने में बाबा साहब ने धम्म क्रांति की, जैसे कि अभी 14 अक्टूबर आने वाला है। 14 अक्टूबर 1956 को बाबा साहब ने नागपुर में 10 लाख लोगों को के साथ जो है बहुत धम्म ग्रहण किया और 15 अक्टूबर को बाबा साहब ने लोगों को जो है धम्म दिया। और 16 अक्टूबर की घटना मैं आपको बताना चाहूँगी कि 16 अक्टूबर 1956 को महाराष्ट्र में जो है चंद्रपुर, वहाँ पर एक जगह है, तो वहाँ पर ढाई लाख लोगों ने हिंदू धर्म को ठोकर मारकर तथागत बुद्ध के धर्म को अपनाया। तो बहुत तेजी से लोग धर्म की ओर बढ़ रहे थे। तो वहाँ पर पत्रकारों ने बाबा साहब से पूछा कि डॉक्टर अंबेडकर, आप बहुत तेजी से धर्म की ओर बढ़ रहे हो, तो इनकी दीक्षा की शिक्षा का क्या होगा? तो बाबा साहब ने कहा कि इनकी दीक्षा की शिक्षा का आने वाले समय में देखिए ऐसे योग्य भिक्षु आपको मिलेंगे जो घर गृहस्थी को भी संभालेंगे, पढ़ते हुए, लंबे बाल रखते हुए, मेकअप करते हुए, सूट साड़ी पहने हुए ऐसे भिक्षु आपको आने वाले समय में मिलेंगे। और देखिए जो बाबा साहब ने बात कही वो बिल्कुल सही कही थी, क्योंकि आज आप देख सकते हैं कि मेकअप करे हुए, कपड़े पहने हुए, लंबे बाल रखे हुए ऐसे भिक्षु आज आपको देखने के लिए मिलेंगे जो धम्म का प्रचार कर रहे हैं। तो धम्म क्रांति, मैं तो ये बोलना चाहूंगी कि बहुजन समाज के लोगों को जो है हिंदू धर्म को छोड़ देना होगा और तथागत बुद्ध को अपनाना होगा और उसके साथ 22 प्रतिज्ञाएं उनको अपनानी होगी जो कि बाबा साहब ने हम लोगों को दी। बाबा साहब ने कहा कि यदि तुम तथागत बुद्ध के धम्म को अपनाते हो और 22 प्रतिज्ञाओं का पालन करते हो तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको आगे बढ़ने से रोके। लेकिन मुझे बड़ा दुख होता है कि हमारा समाज आज भी हिंदू धर्म में जकड़ा हुआ है। अगर वो इसकी सच्चाई जान लेंगे तो उनके पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी कि हिंदू धर्म शास्त्रों में हमारे लिए लिखा क्या है, वो पता होना हमारे लोगों को बहुत जरूरी है। तो हिंदू धर्म की आप सच्चाई जान लीजिए और तथागत बुद्ध की भी आप सच्चाई जान लीजिए और तब आप फैसला कीजिए कि आपको किस धर्म में जाना है या किस धर्म में आपको जाना है। क्योंकि मंदिरों में पूजा पाठ करने से दान करने से और जो है अनपढ़, देखिए मंदिरों में जाने से, पूजा पाठ करने से हमारा उद्धार होने वाला नहीं है। हमारा उद्धार होगा तो वो स्कूल जाने से होगा। और इनके धर्मशास्त्रों में लिखा है, देखिए तुलसीदास ने रामायण में कहा है, ढोल गवार शूद्र पशु नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी। लेकिन अब महिलाएँ जाग चुकी हैं, उन्होंने उनकी चौपाई को बदल कर रख दिया है। उन्होंने कहा है, हम महिलाओं ने कहा है कि ढोल गवार पुरुष और घोड़ा, जितना पीटो उतना थोड़ा। हम लोगों ने इनकी ये उक्ति, उनकी ये चौपाई बदल कर रख दिया है, क्योंकि बहुजन समाज की महिलाएँ जो है जागरूक हो रही हैं, वो अपने हक और अधिकार के बारे में वो जागरूक हो रही हैं। और इसी तरीके से मैं अपने समाज की महिलाओं से अपील करना चाहूँगी, आप सच्चाई को जान लीजिए, आप सच्चाई को जान लीजिए और तब आप डिसीजन कीजिए कि आपको किधर जाना है। नहीं तो हमारा उद्धार होने वाला नहीं, क्योंकि ये मनुवादी सरकार है, संविधान खत्म करने की ये बात करती है। आखिर क्यों क्यों ये लोग संविधान खत्म करना चाहती हैं? क्योंकि इस संविधान की बदौलत हम लोग पढ़ लिख कर आगे बढ़ रहे हैं। इसी संविधान की बदौलत आज हमारे बच्चे अच्छे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं। यहाँ तक देखिए महिलाएँ चाँद तक पहुँच गई हैं। तो उस संविधान को ये खत्म करने की बात करते हैं। दूसरा एस सी एक्ट को खत्म करने की बात करते हैं। ध्यान रखना, जिस दिन संविधान खत्म हो गया तो हम लोग भी खत्म हो जाएँगे। संविधान जिंदा है तो हमारा ये हाल है, और जब संविधान खत्म हो जाएगा और मनुस्मृति को ये लागू करने की बात करते हैं, तो मैं ये समझती हूँ कि इन लोगों को शायद ये नहीं पता कि मनुस्मृति में लिखा क्या है। क्योंकि ये लोग भी जो अपनी बहन बेटियों को पढ़ा रहे हैं, उन्हें जो नौकरी करा रहे हैं, उन्हें जो आगे बढ़ा पा रहे हैं, तो वो बाबा साहब के संविधान की बदौलत, ना कि मनुस्मृति की बदौलत। क्योंकि मनुस्मृति में महिलाओं को गुलाम बनाया गया है, उन्हें दासी बनाया गया है, हर अधिकार से उन्हें वंचित रखा गया है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि मनुस्मृति तो किसी भी हालत में वो लागू होगी नहीं। और दूसरा, संविधान की तरफ ये आँख उठाकर ना देखे, क्योंकि अब बहुजन समाज जाग गया है और 2 अप्रैल को इन्होंने उसका रिजल्ट भी देख लिया होगा कि लोगों में कितनी यूनिटी आ रही है और लोग जो है इकट्ठा हो रहे हैं और संगठित हो रहे हैं। तो अब हमारे समाज की बारी है कुछ करके दिखाने की, युवाओं की बारी है कुछ करके दिखाने की। और सबसे ज़्यादा मैं कहना चाहूँगी कि महिलाओं को आगे आना होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा काम जो बाबा साहब ने किया वो हम महिलाओं के लिए किया था। संविधान में सारे हक अधिकार दे करके गए, उसके साथ में दे करके गए हम लोगों को हिंदू कोड बिल। यदि ये अधिकार हम लोगों को नहीं मिले होते तो हम लोग जानवरों की तरह रहते, लेकिन बाबा साहब ने हम महिलाओं को सम्मान, स्वाभिमान और मान दे दिया। तो हमारे लिए सही मायने में जो भगवान है वो हमारे बाबा साहब हैं। आप बाबा साहब के बारे में पढ़िए, लोगों को बताइए। अगर आप खुद नहीं पढ़ सकते तो अपने बच्चों को पढ़ाइए और खुद सुन तो सकती हैं, समझ तो सकती हैं। तो देखिए, अपने महापुरुषों को आप पढ़िए, अपने घरों में महापुरुषों को लगाइए, क्योंकि कहते हैं ना, चित्रों से चरित्र का निर्माण होता है। जैसे चित्र आप अपने घरों में लगाएँगे वैसे ही आपके बच्चों पर असर पड़ेगा। एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगी, मान लीजिए आपने कृष्ण की फोटो लगाई है और कृष्ण क्या करता था ये आप सभी लोगों को पता है।
वो नहाती हुई महिलाओं को भी देखता था, उनके कपड़े चुरा कर भी भाग जाता था। सोलह हज़ार एक सौ आठ रखेल थी कृष्ण की। मैं ये बोलना चाहती हूँ, और जब आपका बच्चा आपसे पूछेगा कि माँ माँ ये कौन है, तो आप उसे बताओगे कि बेटा ये श्री कृष्ण था, ये नहाती हुई महिलाओं को देखता था, ये कपड़े चुरा कर भाग जाता था। तो आपका बच्चा जब आपसे कहेगा कि माँ मैं ऐसा बनना चाहता हूँ, तो क्या आपको अच्छा लगेगा? आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। दूसरी तरफ यदि बाबा साहब और तथागत बुद्ध को आप अपने घरों में लेकर के आओगे तो आपके बच्चे ऐसे ही बनेंगे, क्योंकि बाबा साहब सूटेड बूटेड हैं, भारत का संविधान बाबा साहब के हाथ में है। और आपका बच्चा आपसे कहेगा कि माँ ये कौन है, तब आप बड़े गर्व से उससे कह सकते हो कि बेटा ये बाबा साहब हैं, इन्होंने भारत का संविधान लिखा, महिलाओं को पूरे कपड़े पहनने का अधिकार बाबा साहब ने दिया। तो जब आपका बेटा आपसे कहेगा कि माँ मैं ऐसा बनना चाहता हूँ, तो क्या आपको अच्छा नहीं लगेगा? क्या आपका सीना गर्व से चौड़ा नहीं होगा? तो हम लोगों को ऐसे चित्र अपने घरों में लगाने हैं जिससे हमारे बच्चों पर ऐस, ऐसा ही असर पड़े। और दूसरा कि जिसके जीवन को तथागत बुद्ध और बाबा साहब के विचारों से तरासा नहीं गया तो उसका जीवन तमाशा बन जाएगा, जैसे कि आज बन रहा है लोगों का। तो मैं बस यही अपने समाज से बोलना चाहूँगी कि आप अपने भगवान की पहचान कर लीजिए, क्योंकि आप उनको भगवान कह रही हो जिनकी वजह से हम गुलाम बने हैं, जिनकी वजह से हमारे ऊपर अत्याचार हुआ है, हमारा शोषण हुआ है, तो वो हमारे भगवान नहीं हैं। हमारे भगवान वो हैं जिन्होंने हम लोगों को इस गुलामी से आज़ादी दिलाई। जैसे कि 25 दिसंबर का दिन अभी आने वाला है और 25 दिसंबर का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। मैं तो अपनी पूरे समाज से ये कहना चाहूँगी कि 25 दिसंबर का दिन आप अपने घरों में सेलिब्रेट कीजिए, क्योंकि वाकई में ये दिन जो है हमारी गुलामी से आज़ादी का दिन है। बाबा साहब ने मनुस्मृति को आग के हवाले कर दिया था और हमें इस मनु के बनाए गए काले कानून से मुक्ति दिला दी थी, हम लोगों को आज़ादी दिला दी थी। तो एक एक अधिकार की अगर मैं बात करूं तो बहुत ज़्यादा विस्तार से हो जाएगा, क्योंकि बाबा साहब ही हमारे मसीहा हैं, उन्होंने ही हमारे सारे अधिकार के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी और तब कहीं जाकर हमें ये अधिकार मिले। अगर मैं राम राज्य की बात करती हूँ, अगर मैं मनुस्मृति के विधान की बात करती हूँ, तो देखिए तैंतीस करोड़ देवी देवता भी थे, सतयुग था, राम राज्य था, सब कुछ था, लेकिन हमें बचाने के लिए कोई नहीं आया। सबने हमें सताया, सबने हमें दबाया, सभी ने हमें मचला, लेकिन हमें बचाने के लिए जो मचले थे वो बाबा साहब थे। तो अपने भगवान की आप पहचान कीजिए, उनके बताए रास्ते पर चलिए, तो डेफिनेटली हमारा समाज बहुत आगे बढ़ जाएगा। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। नमो बुद्धाय, जय भीम।